नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक हंगामा हुआ है सिवान में, आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, डीपीओ स्थापना के कार्यालय में हंगामा कर रहे शिक्षक नियोजन के अभ्यर्थियों को समझाती पुलिस। क्या है मामला, पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। क्यों इतना हंगामा कर रहे हैं अचानक शिक्षक अभ्यर्थी, इसका वीडियो भी कर वायरल हुआ था, लेकिन आज न्यूज़ में भी, हिंदुस्तान पेपर में भी दिया गया है, तो इसका देखना बहुत ज़रूरी है और उन अभ्यर्थियों को भी देखना ज़रूरी है जो इस ज़िला से, इस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग नहीं करते हैं, कि आखिर किस तरह शिक्षक, चयनित शिक्षक अभ्यर्थी एक्टिव हैं, उस तरह अपने ज़िले में भी इस तरह का एक्टिव रहें, क्योंकि बहुत सारा फर्जीवाड़ा हो रहा है। यहाँ पे देखिए, डीपीओ स्थापना पर लगाया नियोजन रद्द करने की साजिश का आरोप। पूर्णिया का भी आप देखे होंगे कि छः महीने बाद या तीन महीने बाद वहाँ का भी अनुशंसा की गई है काउंसलिंग रद्द करने की, वो भी बहुत सारे शायद साठ से तिहत्तर पंचायत नियोजन इकाई का। उन साठ से तिहत्तर में अगर दो सौ भी तीन सौ भी चयनित अभ्यर्थी होंगे तो उन चयनित अभ्यर्थियों का भविष्य तो अधर में लटक पड़ी है। अनुरोध का दरकिनार करते कर करते रहे दिग्भ्रमित, डीपीओ स्थापना कार्यालय में अभ्यर्थियों का हंगामा। <clears throat> तो चलिए पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको हम समझाते हैं कि क्या है मामला। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि बिहार शिक्षक नियोजन से रिलेटेड कोई भी बड़ी खबर या बड़ी अपडेट आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और इस वीडियो का पूरी तरह से लाभ उठा सके। तो चलिए पूरा डिटेल हम आपको इस वीडियो में समझाने वाले हैं दोस्तों। तो देखिए लिया कि किस पेपर का है और आज के डेट में है। जिले में <clears throat> छठे चरण में हुए शिक्षक नियोजन में बड़हरिया प्रखंड के चयनित अभ्यर्थियों ने डीपीओ स्थापना कार्यालय में शनिवार को जमकर हंगामा किया। यानी कि कल के डेट में चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों ने डीपीओ कार्यालय में हंगामा किया। इससे डीपीओ स्थापना के कक्ष व कार्यालय परिसर में अफरा तफरी रही। मौके पर पहुंची पुलिस ने महिला अभ्यर्थियों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं था। जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, यहाँ एक पुलिसकर्मी भी हैं और शिक्षक अभ्यर्थियों को समझा रहे हैं, लेकिन फिर भी शिक्षक अभ्यर्थी मानने को तैयार नहीं है। इधर हंगामा कर रहे अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया कि बिना किसी कारण हम लोगों का नियोजन रद्द करने की साजिश डीपीओ स्थापना द्वारा रची जा रही है। पिछले चार माह के दौरान दर्जनों बार से भी अधिक डीओ मिथिलेश कुमार व डीपीओ स्थापना राजेंद्र सिंह से मिला है। बड़हरिया प्रखंड के नियोजन को विचार कर एनआईसी पोर्टल पर नाम चढ़ाने का अनुरोध किया गया, लेकिन डीपीओ स्थापना अब तक केवल दिग्भ्रमित करने का कार्य कर रहे हैं। ये बड़हिया का नहीं कहिए, हर एक जिले का ये रिपोर्ट ऐसा सामने आ रहा है कि डी और डीपीओ के तरफ से ही बदमाशी किया जा रहा है। कहीं कहीं तो मेधा सूची तक नहीं जारी किया जा रहा है। दोस्तों, <clears throat> अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया कि डीपीओ स्थापना हम लोगों का भविष्य बर्बाद करने पर तुले हैं। बिल्कुल तुले हैं। अगर वो किन्हीं का पैसा लिए होंगे तो उनका वो भविष्य बनाएंगे, जो असली कैंडिडेट हैं वो उनका भविष्य खराब करने में लगे हुए हैं। अगर शिक्षा विभाग में कोई अनपढ़ भी ज्वाइन कर रहा है तो इन शिक्षा पदाधिकारियों के बदौलत ही कर रहा है, क्योंकि ये पैसा लेके अगले को ज्वाइनिंग देते हैं। जानबूझकर पिछले व तीसरे चरण में भी नियोजन से हम लोगों को वंचित रखा जा रहा है। सोच लीजिए, अब तीसरे चरण से भी इन लोगों को वंचित रखा जा रहा है। अगर इनका नियोजन रद्द भी हो जाता है, क्योंकि अभी अंधेरे में इनको रखा गया, ना ही रद्द किया गया, ना ही कुछ किया गया है। चलिए देख लेते हैं आगे क्या कहा जा रहा है। हंगामा कर रहे चयनित अभ्यर्थियों अभ्यर्थी अपने नियोजन की मांग कर रहे थे, यानी कि जो चयनित अभ्यर्थी हैं वो अपना नियोजन की मांग कर रहे थे, जबकि डीपीओ स्थापना नए सिरे से नियोजन की बात कर रहे थे। लेकिन विभाग की तरफ से स्पष्ट कह दिया गया है कि तीसरे चरण के बाद कोई काउंसलिंग नहीं होगी, जो बचेगी सीटें वो सातवें चरण में इंक्लूड कर दिया जाएगा। <coughs> इसी से अभ्यर्थियों की परेशानी हो रही है कि अगर हम हमें तीसरे चरण में मौका नहीं मिलता है तो हमारा भविष्य फिर क्या होगा, क्योंकि पहले से ही हम सेलेक्ट कैंडिडेट हैं और अगर अब आके रद्द होता है तो क्या होगा। अभ्यर्थियों ने डीपीओ स्थापना कार्यालय द्वारा नियोजन में धांधली की की गई है। <coughs> बड़हरिया नियोजन इकाई द्वारा नहीं कहा कि जब नियोजन इकाई काउंसलिंग के बाद पत्र भेजा कि भारी अनियमितता हुई है तो आपने किस आधार पर कागजात को जमा कराया। जी हाँ, जब बोल रहे हैं कि यहाँ अनियमितता हुई है तो फिर हमारा डॉक्यूमेंट आपने क्यों ले लिया, उनका डॉक्यूमेंट अभी तक आपने रिटर्न रिटर्न क्यों नहीं किया। डीएम से बत्तीस अभ्यर्थियों ने की शिकायत, इनका शिकायत वहाँ के जिला अधिकारी से भी की गई है। तो देख लेते हैं क्या अधिकारी का कहना है, वो भी देख लेते हैं। सिवान बड़हरिया प्रखंड नियोजन इकाई में हुई गड़बड़ी की शिकायत डीएम अमित कुमार पांडे से प्रखंड के बत्तीस शिक्षक अभ्यर्थियों ने की। शनिवार को प्रखंड मुख्यालय पहुंचे डीएम से भी अभ्यर्थियों ने इसकी शिकायत की।
डीएम से इस संदर्भ में ठोस आश्वासन नहीं मिलने पर नाराजगी नाराजगी जाहिर की। इधर प्रखंड में 10 अगस्त को शिक्षकों का नियोजन जिम जीएम हाई स्कूल परिसर में अधिकारियों की उपस्थिति में किया गया था। शिक्षक अभ्यर्थियों ने बताया कि नियोजन के दौरान सभी मानकों को पूरा करते हुए बत्तीस शिक्षकों का चयन किया गया, लेकिन उसके अगले ही दिन शिक्षकों को बताया गया कि रोस्टर में गड़बड़ी हो गई है। इस कारण से नियोजन सूची आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड नहीं की सकती। उसके बाद से शिक्षक अभ्यर्थियों ने सभी जिम्मेदार अधिकारियों के दरवाजे को खटखटाया, लेकिन समस्या का हल नहीं हो सका। बताया कि इसकी शिकायत सचिवालय व मुख्यमंत्री के जनता दरबार में भी की जाएगी। शिक्षक अभ्यर्थी सपना कुमारी, शिक्षिका सपना सिंह, गरिमा कत्यानी, किरण कुमारी, विनीता कुमारी, ज्योति कुमारी, नीरज कुमार, सोनू मिश्रा, महफूज आलम, उज्जवल कुमार समेत अन्य मौजूद थे। क्या कहते हैं डीपीओ? डीपीओ स्थापना राजेंद्र सिंह ने बताया कि बड़हरिया शिक्षक नियोजन में समान वर्ग में एक से पाँच तक के नियोजन में गड़बड़ी हुई है। गड़बड़ी करने वाले दबाव बनाने के लिए कार्यालय में आकर हंगामा किए हैं ताकि इसी नियोजन में रख लिया जाए। विभाग का क्लियर गाइडलाइन है कि रोस्टर व पेपर में छेड़छाड़ करने वाले नियोजन रद्द कर नए सिरे से नियोजन की प्रक्रिया अपनानी है। बड़हरिया बीडीओ ने काउंसलिंग में भयंकर अनियमितता का पत्र भेजा गया था। अब शिक्षक नियोजन प्रक्रिया के तहत तृतीय चक्र में काउंसलिंग की तिथि व स्थल का निर्धारण कर दिया गया है। जो अंतिम मेधा सूची बनी थी उसी के अनुसार तीसरे चरण में नियोजन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। तो ये एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों, और ये खबर सिवान का है। अगर और भी किसी ज़िले का अपडेट आएगा तो वो भी अपडेट हम आपको ज़रूर देंगे। तो फिलहाल ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।